Welcome students और सभी मेरे दोस्तों का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल आई। इस वीडियो में मैं आपके साथ जो worksheet number 29 है क्लास एट्थ की इंग्लिश सब्जेक्ट की, वो मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन है या हम कहें एजुकेशन डिपार्टमेंट है, वो ऑनलाइन टीचिंग लर्निंग एक्टिविटीज़ के लिए वर्कशीट भेजता है। आज worksheet 29 class 8th की जो है वो हम डिस्कस करेंगे और ये जो है प्रीवियसली भी हम कर रहे थे। तो देखिए वर्कशीट है जो दिस इज़ जोडीज़ फ़ोन, एक चैप्टर है this is Jodie's fawn. I have already told you so many times, मैंने आपको कई बार पहले भी बता दिया है कि जो फ़ोन है वो होता है हिरन का छोटा बच्चा, जो हिरन का बच्चा होता है उसे हम फ़ोन कहते हैं। और ये जो चैप्टर है लगभग हम कम से कम छः या सात वर्कशीट से इसको हम डिस्कस कर रहे हैं। तो प्रीवियस आप लगभग six to seven worksheet, twenty three to twenty eight worksheet number ज़रूर देख लें, उन पर ही बेस्ड ये जो चैप्टर है दिस इज़ जोडीज़ फ़ोन। तो आइए इसको हम कंप्लीट करेंगे। ये जो वर्कशीट है ये 20 जनवरी 2021 के लिए है, worksheet number 29 इंग्लिश की क्लास एट्थ के लिए। सबसे पहले आपको नेम ऑफ द स्टूडेंट यहाँ पर फिल करना है, name of the class teacher आपको यहाँ पर फिल करना है। दिस इज जोडीज़ फ़ोन को हम कंटिन्यू करेंगे। तो पहला क्वेश्चन है रीड दीज स्टेटमेंट्स, इन स्टेटमेंट्स को पढ़िए and tick if true and false, और हमें ट्रू एंड फॉल्स बताना है, ट्रू सही और फॉल्स गलत। तो पहली जो स्टेटमेंट है that is the lion is called the king of the jungle, कि जो लायन होता है उसको जंगल का राजा कहा जाता है। तो ये क्या हुआ, ये एक ट्रू स्टेटमेंट है, ठीक है, कि वास्तव में जो लायन होता है, शेर होता है, उसे जंगल का राजा कहा जाता है। इसके बाद है एनिमल्स आर आवर एनिमीज़, कि जो जानवर होते हैं वो हमारे एनिमीज़ होते हैं, एनिमीज़ यानी शत्रु। तो क्या ये कहना सही होगा कि जानवर हैं जो हमारे शत्रु होते हैं? तो ऐसा कहना बिल्कुल गलत है, फॉल्स में ही आएगा, फॉल्स की कैटेगरी में, क्योंकि जो एनिमल्स हैं वो हमारे दोस्त भी होते हैं।
The eagle can fly above the clouds, कि जो ईगल होता है वो लगभग क्लाउड्स के ऊपर से भी उड़ सकता है, बादलों के ऊपर से भी उड़ सकता है। तो ये बात पूर्णतः सत्य है, true. Ostrich can not fly, ostrich का जो पक्षी होता है वो उड़ नहीं सकता। हाँ, ये बात बिल्कुल सही है, ट्रू। ऑस्ट्रिच का जो पक्षी है वो नहीं उड़ सकता। The cow is a wild animal. Wild animals क्या होते हैं? जंगली जानवर। तो क्या काउ एक गाय एक जंगली जानवर है? नहीं, क्योंकि काउ क्या है? एक पेट एनिमल है। तो ये भी फॉल्स की कैटेगरी में आएगा। फॉल्स है जो यहाँ पर सही आंसर होगा। फर्स्ट का जो है आंसर होगा ट्रू, सेकंड का होगा फॉल्स, थर्ड का भी क्या होगा ट्रू, फोर्थ का भी ट्रू और लास्ट में फिफ्थ का फॉल्स। चलो आगे अब हम जो है इस पैसेज को पढ़ेंगे जो जिस जॉडीज फ़ोन से ही लिया गया है। कंटिन्यू करेंगे हम अपनी स्टोरी को जो हम प्रीवियस वर्कशीट्स में पढ़ते आए हैं। सभी व्यूअर से, सभी स्टूडेंट से रिक्वेस्ट है कि वो प्रीवियस वर्कशीट देख ले, क्योंकि आपस में जो अगर हम कोऑर्डिनेशन रखते हैं, एक तरह से सामंजस्य रखते हैं और जो वर्कशीट है उनको इंटर रिलेटेड करके एक से एक लगातार पढ़ रहे हैं, तो जो टॉपिक है वो हमें बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो देखिए, his arms began to ache. Ache का मतलब क्या होता है? दर्द। दर्द, एक मतलब दर्द, कि उसकी जो बाजुएं थी वो दर्द करने लगी। किसकी? जोड़ी की। जब वो जो फ़ोन है उसको मिल जाता है और उसको वो वापस घर लाने लगता है हिरन के बच्चे को, फ़ोन को। He was forced to stop again, और जब उसकी बाजुएं दर्द करने लगी तो वो दोबारा से रुक गया, मजबूर होकर के रुक गया। When he walked on, जब वो चला, the fawn followed him at once, तभी जो फ़ोन है, हिरन के बच्चा है, उसने उसको फॉलो किया, यानी कि पीछे पीछे चल दिया at once. He allowed it to walk a little distance. He allowed, उसने उसे अलाउ किया to walk a little distance, कि वो थोड़ी सी जो दूरी है वो चले। Then picked it up again, और दोबारा से फिर उसने हिरन के बच्चे को अपनी बाजुओं में उठा लिया। The distance home was nothing, अब जो डिस्टेंस था, दूरी थी किसकी, होम की, वो कुछ नहीं रह गई थी। He could have Walked all day and into the night carrying it and watching it follow, क्योंकि उसके लिए थोड़ा सा इजी क्या हो गया था कि वो पूरे दिन चल सकता था, रात में भी चल सकता था, कभी उसे उठा भी सकता था और वॉच कर सकता था उसे फॉलो करते हुए। क्योंकि जो पेनी थे, पेनी कौन है, पेनी उसके पिताजी हैं जोड़ी के, तो उन्होंने एक बात कही थी कि जो फ़ोन होता है वो फॉलो करना अच्छे से जानता है, पीछा चलना पीछे से, यानी कि किसी को पीछे करते हुए चा चलते हुए पीछा कर सकता है। He was wet with sweat, कि वो गीला हो गया था। वेट का मतलब गीला और स्वेट होता है पसीना, कि वो पसीने से जो बिल्कुल है वो गीला हो गया। But a light breeze blew through the June morning cooling him, पर जो जून की, जून महीने की जो सुबह थी वो उसे, वो एक हल्की सी हवा, ब्रीज जो है, यहाँ पर ब्रीज का मतलब हवा है, वो चल रही थी और कूलिंग हिम जो उसे ठंडा कर रही थी। The sky was as clear as spring water in a blue china cup, और जो आसमान था वो बिल्कुल इतना साफ था मानो कि एक नीले चाइना कप में स्प्रिंग वाटर, यानी कि जो पानी है, झरने का वाटर पानी है, वो बिल्कुल साफ दिखाई देता है। यानी कि कहने का मतलब है कि जो आसमान है वो बहुत ही साफ था। He came to the clearing, और वो उस क्लियरिंग तक आ गया जो बाड़ लगाई हुई थी। एक तरह से क्लियरिंग होता है जब आप किसी चीज़ को अपने रहा, जो रहने का आपका स्थान है उसके चारों ओर लगा दें, जिससे कि जंगली जानवर ना आ सके या किसी तरह की आप रुकावट के लिए, खेद के लिए, आमतौर पर इसको बाड़ कहा जाता है, ठीक है, बाड़ा बोल देते हैं। फेंसिंग भी इसके लिए पर्टिकुलर वर्ड होगा, फेंसिंग, फेंसिंग, ठीक है। तो वो क्लियरिंग तक आ गया। It was fresh and green after the night's rain, रात में जो बारिश हुई थी उससे सब कुछ फ्रेश ताज़ा था और ग्रीन हरा भरा हो गया था, क्योंकि बारिश के बाद सब कुछ ताज़ा और हरा भरा दिखने लगता है। He fumbled with the latch and was finally obliged to set down the fawn to manage it, कि उसने क्या किया, वो आखिर में उसने जो फ़ोन है उसको नीचे बिठा दिया और उसके साथ मतलब एक तरह से हैंडल उसको करने लगा। Then he had an idea, उसके दिमाग में एक आइडिया आया। He would walk into the house, कि वो घर में जाएगा, इनटू पेनीज बेडरूम, पेनी के बेडरूम में जो उसके पिताजी थे, with the fawn walking behind him, कि और जो फ़ोन है वो उनके पीछे, उसके पीछे वॉक करते हुए आ जाए। क्योंकि जो फ़ोन है उसने क्या किया था, वो फॉलो कर रहा था किसको, जॉडी को, जॉडी के पीछे पीछे चल रहा था। तो जॉडी ने क्या सोचा कि वो पेनी के रूम में, अपने पिताजी के रूम में जाएगा और वहाँ पर जो फ़ोन है पीछे करता हुआ किसका, जॉडी का आ जाएगा। But at the steps the fawn balked, पर जब सीढ़ियाँ आई, स्टेप्स होती हैं सीढ़ियाँ, तो वो थोड़ा सा जो फ़ोन है वो पीछे हट गया। रिफ्यूज टू क्लाइंब देम, और उन पर चढ़ने से मना ही करने लगा। अब बोल तो नहीं सकता था, एक तरह से वो उन पर चढ़ना नहीं चाह रहा था और पीछे अपने कदम खींच रहा था। ही पिक्ड इट अप, उसने उसे उठाया, किसको, फ़ोन को, जॉडी ने। वेंट टू हिज फादर, और अपने पिताजी के पास चला गया। Penny lay with closed eyes, और पेनी है जो आंखें बंद करके लेटे हुए थे। तो इस पैराग्राफ को मैंने बड़े अच्छे से आपको समझाने की कोशिश करी है। इन केस आपको थोड़ी बहुत प्रॉब्लम आई है तो आप इसको थोड़ा सा बैक करके ज़रूर दोबारा देख लें। आगे है now, now complete the following sentences using the hints given in the bracket. जो हिंट दी गई हैं इनका यूज़ करते हुए हमें जो सेंटेंस है इनको बनाना है, कंप्लीट करना है। तो इसमें जो है dash arms began to ache, की डैश की जो आर्म्स थी, बाजुएं थी, वो बिगेन टू एक दर्द करने लगी। He was forced to stop again, और उसको दोबारा से मजबूरी में रुकना पड़ा। तो जॉडी की या फ़ोन की, तो ये जो है आपने देखा ना हिज आर्म्स, और हिज का यूज़ किसके लिए गया, जॉडी। तो फर्स्ट में आएगा Jody's arms began to ache and he was forced to stop again. Second question है it was the month of, किसका महीना था, तो हमने पढ़ा ना the month the June morning, तो ये कौन सा महीना था, जून का, ठीक है, यहाँ पर आएगा जून। ये थर्ड है the sky was as clear as, कि जो स्काई था वो बिल्कुल इतना साफ था, dash in a blue china cup, मानो spring water in a blue china cup.
फोर्थ है इट वाज फ्रेश एंड, कि ये कैसी मॉर्निंग थी, फ्रेश थी एंड ग्रीन, ये लिखा हुआ ना, the it was fresh and green after night's rain, यहाँ पर ये सेंटेंस लिखा भी हुआ है तो ग्रीन इसमें आएगा। इसके बाद फॉलोइंग क्वेश्चन है हु इज़ पेनी, तो इसका जो सही आंसर होगा वो मैं आपके साथ स्क्रीन पर लिख रहा हूँ। Who is Penny, Penny is Jody's father, ये इसका आंसर होगा, ठीक है, कि पेनी है जो जॉडी के पिताजी हैं। ये किसका आंसर है, फिफ्थ क्वेश्चन का। इसके बाद अब सिक्स्थ क्वेश्चन का आंसर देखिए, what happened to Jody's father, Jody के पिताजी को क्या हुआ था, तो Jody's father was bitten by a snake, कि उसको जॉडी के फादर को एक सांप ने काट लिया था। सिक्स्थ क्वेश्चन का ये आंसर है। इसके बाद सेवन्थ है then he had an idea, तो उसके को एक आइडिया आया, व्हाट वाज द आइडिया, ये क्वेश्चन आपको खुद से करना है कि जॉडी को क्या आइडिया आया था, मैंने आपको पिछली ही वर्कशीट में बताया था। इसका आंसर आपको खुद से सर्च करके लिखना है। लास्ट में मैसेज है कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर, 6 फीट की या 2 यार्ड्स की डिस्टेंसिंग हमें फॉलो करनी है, फिजिकल डिस्टेंसिंग, जिससे कि हम कोविड-19 को फैलने से रोक सकें। मैं आपके लिए बड़ी मेहनत करके वीडियोस बना रहा हूँ। एटलीस्ट मैंने आपके लिए 150 के अराउंड वर्कशीट के जो सॉल्यूशन है वो बनाए होंगे। तो होप करता हूँ आपसे सभी से उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरे वीडियोस पसंद आ रहे होंगे। In case if you like these videos तो then please share and subscribe to your YouTube channel. Thanks for watching.